जनरल बिपिन रावत चीप ओफ स्टाफ कमीटी, CCA's के चेर्मेन का पदभार शुक्रवार को ग्रहन करेंगे वायु सेना प्रमुख बिएस दनुवा इसी महीने की तींस तारीक को रिटायर हो रहे हैं वे एक कारेक्रम में जनरल रावत को बैटन सौपेंगे CCA's चेर्मेन सेना के तीनों अंगों का सर्वोच पद होता है यह आखरी बार है जब CCA's के पदभार ग्रहन का यह कारेक्रम होगा इसके बाद सरकार Chief of Defense, CDA's की नियुक्ती करने जा रही है यह देश में सेना का सर्वोच पद होगा BCA's के चेर्मेन का पद उन्होंने पिछले साल 1 जून को ग्रहन किया था उनसे पहले पूर्वन और सेना प्रमुक सुनील लामबा इस पद पर नियुक्त थे जनरल रावत कई पदों पर सेवा दे चुके हैं जनरल रावत आई ये में देहरदून से प्रशिक्षित हैं दिसम्बर 1978 में भारतिय सेना के ग्यारहवें गोडखा राइफ हल्स की पांचपई बटालियन में अपनी सेवा देनी शुरू की थी जनरल रावत पूर्वी क्षेतर में लाइन अफ एक्चुल कंट्रोल पर कश्मीर घाटी के इंफेंट्री डिविजन में राश्री राइफ हल्सेक्टर के साथ ही डेमोक्राटिक रिपबलिक अफ कॉनगू के बहुराश्री अबिग्रेड को कमांड कर चुके हैं